आज हम class 10th का साइंस का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक बताऊंगा, जो periodictable होता है ना, आवर्त सारणी, उसमें से कुछ क्वेश्चंस होते हैं इंपॉर्टेंट जो अक्सर पेपर में पूछते हैं। वो क्वेश्चन को आपको एक्सप्लेन कर दूंगा इजी तरीके से, आप लोग ध्यान से समझिएगा। तो मैं चित्रा लिया हूँ जो मास्टरमाइंड होता है class 10th की, उसमें से कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगा। आप लोग के पास तो ये बुक होंगे, तो एक एक क्वेश्चन हम करवाते हैं। तो चलिए, पहला क्वेश्चन क्या दिया है, परमाणु क्रमांक 11, मतलब एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर कितना दिया है आपको? एटॉमिक नंबर जो है 11 है। इस एलिमेंट का periodictable में कौन सी पीरियड और कौन सी ग्रुप, कहने का मतलब ये तत्व आवर्त सारणी है, कौन सा आवर्त में और कौन सी समूह या फिर वर्ग में उपस्थित है, मतलब स्थान है, वो आपको पता करना है। इसके लिए आपका क्या कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखिए 11 एटॉमिक नंबर है ना, तो आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मीन्स इलेक्ट्रॉन विन्यास आना चाहिए। तो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ इसको, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब EC, जिसका हिंदी है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। ठीक, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के लिए हम लोग कौन सी रूल से फिलअप करते हैं, 2n square. 2n square means n जब 1 होंगे पहला सेल के लिए तो 2 इंटू 1 का स्क्वायर, तो कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, 2 इलेक्ट्रॉन। फिर n जब 2 होंगे तब कितने हो जाएंगे, 2 इंटू 2 का स्क्वायर मतलब 8 इलेक्ट्रॉन। इस रूल से फिलअप होते जाएंगे। तो हम यहाँ पे 11 के लिए करते हैं कितना, देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तब हमारा कितना होगा, पहले सेल के लिए कितना इलेक्ट्रॉन आता है, 2, तो 2 चले गए, दूसरे के लिए 8। अब देखिए इसके पास था कितना, 11, फिलअप हो गया कितना, 10, और बचा कितने, 1। अब देखिए पहला सेल को K से रिप्रेजेंट करते हैं, दूसरे वाले को L, उसके बाद M। तो देखिए यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, नंबर ऑफ सेल कितनी है, K L M, 3 है। तो पीरियड होगा इस एलिमेंट का, पीरियड जिसको हिंदी में आवर्त बोलते हैं, आवर्त क्या होगा, थर्ड। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ सेल कितनी है, 1 2 3, इसलिए आवर्त भी 3 होगा। अब वर्ग या फिर समूह, जिसको इंग्लिश में ग्रुप बोलते हैं, हिंदी में वर्ग भी बोलते हैं या फिर समूह। ठीक, ये कहाँ पे है ये पता करने के लिए देखिए इसके लिए क्या कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। ये जो एलिमेंट है, इस एलिमेंट की आउटर मोस्ट सेल मतलब बाहरी कक्ष, बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन है, कितना इलेक्ट्रॉन है, 1 है, तो फर्स्ट ग्रुप होगा। ठीक, फर्स्ट ग्रुप क्यों हुआ समझ में आया, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन था इसलिए। अब देखिए इस एलिमेंट का नाम भी आपको पूछ देगा कि इस एलिमेंट का नाम क्या है, तो इस एलिमेंट का नाम होगा सोडियम।
तो इस टाइप की क्वेश्चन दे सकता है, या फिर आपको इस प्रकार की नहीं दे करके फिर कैसे बदल के दे सकते हैं। देखिए ऐसे दे देंगे आपको, बोलेंगे एक्स कोई एलिमेंट है, क्या है, एक्स कोई एलिमेंट है जिसकी एटॉमिक नंबर 17, इस एलिमेंट का periodic table में कौन सी पीरियड और कौन सी ग्रुप में है, कि कहने का मतलब कौन सी आवर्त और कौन सी समूह में है वो पता करना है, और इस एलिमेंट की नाम भी आपको पता होना चाहिए, पूछेगा ऐसे। तो देखिए इसके लिए हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, पहला क्वेश्चन जैसे किए थे उसी सिमिलरली करेंगे। पहला तो हमको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से हम क्या करेंगे, पहले में 2, उसके बाद 8, इसके बाद वाले में भी 8, उसके बाद 7, सॉरी 2 8 7, 2 8 7। क्यों? क्योंकि पहला कक्ष में हमारा 2 इलेक्ट्रॉन जाते हैं, दूसरे में 8, तो 10 हो गया, 17 था तो 7 बचा चला गया। तो ये कितने हो गया भाई, ये K है, ये L है, ये M है। अब हमारा बात पता करना क्या है हमको, पीरियड। तो पीरियड के लिए ये कौन सी पीरियड, नंबर ऑफ सेल कितनी है, 3। अब ग्रुप के लिए देखिए, ग्रुप के लिए क्या इसे करेंगे हम, आउटर मोस्ट सेल में मतलब बाहरी सेल में कितनी इलेक्ट्रॉन है, 7 है, तो ग्रुप क्या होना चाहिए, 7। लेकिन यहाँ पे 7 नहीं होता है, ये 17 होता है। क्यों 17 होता है? आप लोग जो मॉडर्न periodic table की चार्ट देखेंगे ना, उस सेकेंड पीरियड और थर्ड पीरियड में 10 एलिमेंट वैकेंट है। क्यों 10 एलिमेंट वैकेंट है? क्योंकि उस एलिमेंट का मतलब वो तत्वों के डी ऑर्बिटल नहीं है, डी ऑर्बिटल नहीं होने के वजह से 10 वैकेंट है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसकी जो बाहरी सेल में जो 7 इलेक्ट्रॉन था उसके साथ 10 ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 17। इसलिए ये जो एक्स एलिमेंट है उसकी समूह चाहे वर्ग कितनी है, 17। अब इस एलिमेंट का नाम क्या है, क्लोरीन। ठीक, अब इसी प्रकार के आगे कुछ क्वेश्चंस करते हैं जो इम्पोर्टेंट्स है। देखिए जो अक्सर पेपर में पूछते भी है, ले रहा हूँ कुछ क्वेश्चन। जैसे कि अब एक क्वेश्चन दिया है अति लघु उत्तरीय में क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर 11, जैसे कि आपको दे दिया है लिथियम, बेरिलियम, फ्लोरीन और नाइट्रोजन। ये दे करके आपको क्या पूछ रहे जानते हैं, निम्नलिखित तत्वों का परमाणु त्रिज्या की बढ़ते हुए क्रम में, मतलब एटॉमिक रेडियस, एटॉमिक रेडियस किसकी बड़ा होगा आपको सजाना है। तो इसके लिए पहला आपका कॉन्सेप्ट क्या क्लियर होना चाहिए, जो एटॉमिक रेडियस या फिर परमाणु त्रिज्या होता क्या है। तो देखिए उसके लिए मैं समझा दे रहा हूँ थोड़ा सा। कोई भी एलिमेंट के अंदर एटम्स होते हैं, एटम में एक न्यूक्लियस होती है, कहने का मतलब नाभिक होती है, और उसके चारों तरफ रिवॉल्व कौन करते हैं, इलेक्ट्रॉन। ठीक, तो पहला सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं।
और ये माइनस चार्ज होते हैं। और आपका न्यूक्लियस या फिर नाभिक में कौन रहते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन तो न्यूट्रल चार्ज, कोई भी चार्ज है होता ही नहीं, कहने का मतलब उदासीन है। और प्रोटॉन का प्लस चार्ज होता है, इसीलिए नाभिक चाहे न्यूक्लियस की चार्ज क्या होने वाला है? प्लस चार्ज होने वाला है। ये तो क्लियर हो गया। अब देखिए एटॉमिक रेडियस का कॉन्सेप्ट क्या है या फिर परमाणु त्रिज्या। नाभिक से आउटर मोस्ट सेल की जो डिस्टेंस होती है वो होता है त्रिज्या। क्या होता है? त्रिज्या। ठीक। अब मान लीजिए हम सपोज लिथियम लिए, यहाँ पे लिथियम दिया भी है, तो लिथियम के लिए उसकी एटॉमिक नंबर कितनी होती है? 3। तो 3 के लिए इसका देखिए ये क्या हुआ, हमारा नाभिक हो गया, मतलब न्यूक्लियस। इसके बाद पहला सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, इसकी इलेक्ट्रॉन विन्यास कर दिए हम 2 1। ये के सेल है, ये एल सेल है, तो के में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे? 2। तो यहाँ पे हमने 2 इलेक्ट्रॉन ले लिए। ठीक ठीक। इसके बाद एल सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? एल सेल में 1 इलेक्ट्रॉन होंगे। ठीक। अब देखो इसकी जो एटॉमिक रेडियस या फिर परमाणु त्रिज्या कहाँ से होंगे? नाभिक से ये दूरी, समझे। अब हमारे पास क्या है? बेरिलियम। बेरिलियम के लिए हम क्या करेंगे, पहले बेरिलियम का एटॉमिक नंबर आपको पता होना चाहिए 4। इसकी इलेक्ट्रॉन विन्यास जब हम करेंगे ये कितना हो जाएगा बताइए? 2 और 2। तो पहला सेल के लिए कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? ये तो न्यूक्लियस है, पहला सेल में हमारा कितना होगा बेरिलियम की? 2 इलेक्ट्रॉन। दूसरे में भी 2 इलेक्ट्रॉन। ठीक। अब यहाँ से लेके ये डिस्टेंस जो है बेरिलियम की क्या होगा? Atomic radius. अब बचा कौन है? फ्लोरीन। तो फ्लोरीन के लिए उसकी एटॉमिक नंबर्स होती है, चाहे परमाणु संख्या होता है 9। अब इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो क्या होगा? 2 7। अब ये इसका न्यूक्लियस है। इसके बाद पहला सेल में कितनी इलेक्ट्रॉन होती है? 2। क्लियर। सेकेंड सेल में कितने होंगे? 7। 1 2 3 4 5 6 7। समझ में। नाइट्रोजन में है हमारा नाइट्रोजन, इसकी एटॉमिक नंबर 7 होता है। इसका जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो क्या होगा? 2 5। ये इसका क्या है? न्यूक्लियस। पहले सेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स, फिर सेकेंड सेल में कितनी होंगे? 5 इलेक्ट्रॉन्स।
क्लियर? आप न्यूक्लियस से ये डिस्टेंस को क्या कहेंगे हम? एटॉमिक रेडियस या परमाणु त्रिज्या। अब देखिए सबके लिए कितनी सेल है? 2 2 2 2, 2 2 2 करके है। तो 2 2 जब सेल है तो त्रिज्या की डिस्टेंस तो तीन चारों में क्या होगा? बराबर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारा नाभिक से बाहरी कक्ष की दूरी को ही तो एटॉमिक रेडियस कह रहा हूँ, लेकिन होता नहीं है। एक्चुअल क्या होगा, सबसे अधिक एटॉमिक रेडियस होगा लिथियम का, ठीक, इसके बाद बेरिलियम का, इसके बाद नाइट्रोजन का, इसके बाद फ्लोरीन का। कहने का मतलब एटॉमिक रेडियस जो है, एटॉमिक रेडियस लिथियम का सबसे अधिक, उसके बाद बेरिलियम का, उसके बाद नाइट्रोजन का, उसके बाद फ्लोरीन का। ऐसे क्यों हुआ मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। देखिए नाभिक में कौन सी चार्ज है? प्लस चार्ज है। और इलेक्ट्रॉन के पास कौन सा चार्ज होता है? माइनस चार्ज होता है, ये तो पता है। अब प्लस माइनस को क्या करते हैं? अट्रैक्शन करते हैं। तो देखिए नाभिक में जितना ज़्यादा अट्रैक्शन करेंगे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन नाभिक के करीब आएंगे, ये तो सीधी सी कॉन्सेप्ट है। अब देखिए हमको देखते हैं जब पहला कौन था हमारा? लिथियम। लिथियम में न्यूक्लियस में कितनी चार्ज है? 3 प्रोटॉन्स है, मतलब 3 प्लस चार्ज है। अब बेरिलियम के लिए कितना है? 4 प्लस चार्ज है। इसमें 3 प्लस चार्ज है, इसमें 4 प्लस चार्ज है, और इसमें हमारा 9 प्लस चार्ज है, और इस केस में कितनी है? 7 प्लस चार्ज है। समझ में आया? अब देखिए यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, 3 प्लस चार्ज मिलके इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, 4 प्लस चार्ज मिलके इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, 7 मिलके 9 मिलके, तो अधिक कौन खींचेगा? 9 वाले। तो 9 वाले जब अधिक खींचेगा, ये इलेक्ट्रॉन इस लोकेशन में, मतलब इस पोजीशन में तो नहीं रहेंगे, थोड़ा सा क्या होगा, नाभिक के तरफ आ जाएंगे ना थोड़ा सा, समझ रहे हैं मेरा बात? ये उतना तो खींच नहीं पा रहे हैं, कहने का मतलब ये इस लोकेशन इस जगह पे होंगे, लेकिन इस 3 वाले जितना खींच रहा था, 4 वाले उससे थोड़ा अधिक खींच दे रहा है, कहने का मतलब ये थोड़ा और न्यूक्लियस के करीब आ जा रहा है, समझ रहे हैं? तो न्यूक्लियस के करीब आ जाएंगे तो इसका डिस्टेंस जितना होगा, इसका डिस्टेंस तो उतना नहीं होंगे, कम हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि 4 लोग मिलकर के एक इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है तो थोड़ा सा अंदर की तरफ झुक जाएंगे। फिर यहाँ पे देखिए 7 मिल के एक इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे तो ये और थोड़ा अंदर की तरफ आ जाएंगे, समझ रहे हैं? और इसमें तो और पास में आ जाएंगे, इसीलिए इसकी size सबसे छोटा है, उसके बाद नाइट्रोजन की, उसके बाद बेरिलियम की, उसके बाद लिथियम की। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोग को आसानी से समझ में आ गया। फिर भी आप लोग को डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं कोशिश करूँगा अगला लेक्चर में और क्लियर करने की।